इस इंस्टेंट आटाडोसा को बनाने के लिए चाहिए हमें किचिन में मौजूद बस दो से तीन सामान तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है इसे बनाने के लिए मैंने ले लिया है आदा का पाटा इसके बाद यह है एक चोथाई कप सूजी नमक लेंगे टेस्ट के हिसाब से और इसमें एक कप पानी डाल कर इसे घोल लेंगे और इसे ढख कर रख देंगे साइट में 10 मिनट के लिए ताकि सूजी अच्छी तरह से फूल जाए इस पीच हमें एक मसेदार सी नारियल की चटनी बना के त्यार कर लेंगे चटनी बनाने के लिए मैंने 50 ग्राम नारियल ले ली है और इसके साथ ही है ये एक चताई कप भुने हुए मौंग फिली के दाने इसके साथ ही दो से तीन हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा भी ले लेना है एक टेबल स्पून दही और नमक लेंगे टेस्ट के हिसाब से अब इस चटनी को हमें पीस लेना है यहाँ पर हमारी चटनी बिल्कुल तयार है आप चाहें तो सरसो हरी मिर्च और करी पता से तड़का लगा सकते है यहाँ पर 10 मिनिट हो चुकिया है सूजी अच्छी तरह से फूल गई है अब हम इसमें डाल देंगे बचे हुए इंग्रीडियन तो सबसे पहले डाल देते हैं आधा चोटा चमत जीरा दो हरी मिर्च एक चोटा प्यास और साथ में एक निमू का रस बैटर की कंसिस्टेंसी को एड़़स्ट करने के लिए हाँ पर मैंने आधा कप पानी और डाला है और इस बैटर में टोटल मैंने डेड़ कप पानी का यूस किया है अब बस इसे मिक्स कर लोगे और एक तवे को गरम करके उसे ऑईल से ग्रीस कर लेंगे आप डोसे के बेटर को तवे पर डालेंगे, थोड़ा सा तेल डालेंगे चारो तरफ और इसे लो हिट पर अच्छी तरह से पका लेंगे और यहाँ पर डोसा तवे से अलग हो गया है, बैक साइट पर बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है, इसका मतलब हमारा जो डोसा है वो बनकर बिल्कुल तयार है इस गर्म गरम डोसे को नार्गल चटनी या फिर अपने पसंद की किसी भी चटनी के साथ इंजॉय करें अगर आपको आज के इंस्टन डोसा की रेसेपी पसंद आई हो तर वीडियो को लाइक, शेर और चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें